हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया है जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड ठीक है दोस्तों, कल के दिन से हिसाब से अगर हम लोग बात करें, वापस बाजार हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो आने वाला हफ्ता नेक्स्ट पाँच दिन, इस हफ्ते की भी अगर हम लोग बात करें, पूरे पाँच दिन बाजार चलने वाला है, कोई भी छुट्टी नहीं है। नेक्स्ट वाला जो वीक रहेगा उसमें हम लोग को बीच में एक छुट्टी देखने को मिलेगी छब्बीस जनवरी की। सो पाँच दिन बाजार बिना किसी रुकावट के चलेगा। तो सबसे पहले कौन कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है, बट उससे पहले हम लोग क्या चेक करते हैं। यस, बिल्कुल सही, जो लोग इस चैनल को रेगुलरली फॉलो करते हैं उनको पता है बाजार का माहौल क्या बोलता है ओवरऑल। तो आखिरी दिन की बात करें पिछले वीक का, तो अच्छा खासा हम लोग को एक बाद में हम लोग को एक कमबैक देखने को मिला, हरे निशान में बाजार की क्लोजिंग देखने को मिली। एंड ओवरऑल अगर हम लोग पिछले पाँच दिन के बाजार का, मतलब पिछले हफ्ते के ट्रेडिंग सेशन की अगर हम लोग बात करें, तो लाल निशान में ही हम लोग को, मतलब बेसिकली अगर हम लोग बात करें लाल निशान हरा निशान तो बोलना नहीं चाहिए, बिल्कुल फ्लैट चल रहा है बाजार। आप चेक कर सकते हैं पॉइंट वन नाइन माइनस है, यही अगर प्लस होता तो भी हम लोग इसको फ्लैट ही बोलते। सो बाजार बिल्कुल फ्लैट चलते हुए देखने को मिल रहा है। रीजन हर किसी को पता है, क्योंकि विदेश के बाजार में भी हम लोग को सेम फ्लैटिश परफॉर्मेंस ही हम लोग को देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट इंडियन मार्केट थोड़ा अच्छा कर रहा है, बट येस बहुत अच्छा इसीलिए नहीं कर पा रहा है क्योंकि विदेश से हम लोग को बार बार हैमरिंग होते हुए देखने को मिल रही है। एंड यही चीज़ भविष्य में भी कंटिन्यू रह सकती है, ये भी शक्तिकांत दास जी ने फ्राइडे के दिन अपनी स्पीच में यहाँ पे बात रखी थी। सो नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो अभी आ जाती है इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट्स के ऊपर। अभी लास्ट वाला जो हफ्ता था वो बहुत ही सॉलिड था, बट फिर भी अगर देखा गया ना तो इंडिया ने तो बहुत अच्छा किया, आपको याद ही होगा, इन्फ्लेशन का जो डेटा था। बट यूएस की बात करें उन्होंने भी अच्छा ही किया, 6.5 एक्सपेक्टेड था, 6.5 ही आ गया। बट देखा गया तो बाजार आप सभी लोगों को पता है कि थोड़ा और, और ज़्यादा एक्सपेक्ट करता रहता है। अगर ये थोड़ा सा नीचे आ जाता, 6.4 आ जाता, तो थोड़ा सा एक तरफा हम लोग को तेज़ी देखने को मिल जाती है। एनीवेज जो हो चुका है वो हो चुका है। सो अभी नेक्स्ट कौन कौन से इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट्स है जिसके चलते बाजार का ज़्यादा फोकस रहेगा, तो सबसे पहले तो हर किसी को यहाँ पे पता है अर्निंग का सीजन चालू है, कॉर्पोरेट्स अर्निंग आ रहे हैं। एंड इस हफ्ते बाप रे बाप 190 कंपनी अपने नंबर्स रिलीज करने जा रहे हैं। तो इनिशियल स्टेज में जब नंबर स्टार्ट होते हैं तो जितना हो सके मैं अच्छे अच्छे कंपनीज को कवर करता हूँ। अभी बाद में हर एक कंपनी को कवर करना थोड़ा सा नामुमकिन बन जाता है, क्योंकि आप खुद देख सकते हो 190 कंपनीज में बहुत सारे अच्छे कंपनीज के नंबर आएंगे। जैसे कि आप देख सकते हो एशियन पेंट है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, इंडसइंड बैंक जो कि nifty 50, उसी के साथ साथ, अ, इंडेक्स वाले स्टॉक्स है, जेएसडब्ल्यू स्टील, रिलायंस के नंबर है, आईसीआईसीआई बैंक के नंबर है, कोटक बैंक, एसबीआई लाइफ, ये देखिए लंबी लिस्ट है, एचडीएफसी लाइफ, ये तो हम लोग को nifty 50 वाले ही कंपनीज देखने को मिल रहे हैं। अल्ट्राटेक सीमेंट से लेकर एचडीएफसी, मतलब सारे कंपनीज हम लोग को देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ इंडेक्स के बाहर कौन कौन सी कंपनीज है, एंजल वन के नंबर थोड़ा देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। देन अगर हम लोग बात करें आईसीआईसीआई प्रू की बात करें, टाटा मेटालिक्स की बात करें, ऐसी बहुत लंबी लिस्ट अभी बोलते रह जाऊंगा तो आपको पता ही है कि पूरा वीडियो इसी में खत्म हो जाएगा। ये देखिए पीवीआर की अगर हम लोग बात करें, कोफोर्ज की बात करें, बंधन बैंक की बात करें, येस बैंक, आईडीएफसी बैंक की बात करें, बाप रे बाप, बहुत ही ज़बरदस्त हफ्ता ये रहने वाला है। तो ज़रूर इसके ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा है? डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन। बहुत सारे लोगों के सवाल भी आते हैं, सर आप C P I inflation cover करते हो बट डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन को इतना ज़्यादा क्यों नहीं वेटेज देते? तो दोस्तों टू बी ऑनेस्ट CPI ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसका अर्थ ये नहीं कि डब्ल्यू पी आई फालतू है करके, नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं। सीपीआई आपको मेन ये बताते हैं ग्राउंड लेवल पे क्या चल रहा है, मतलब एटलीस्ट डेटा के हिसाब से। तो होलसेल की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ऑब्वियसली रिटेल्स ज़्यादा नंबर्स में हम लोग को देखने को मिल जाते हैं, वहाँ पे करेक्ट आप लोगों को डेटा पता चल जाता है कि क्या एग्जैक्टली चल रहा है। होलसेल से उतनी क्लियर पिक्चर नहीं आती है। सो होलसेल के चलते बाजार में इतना ज़्यादा हम लोग को वॉलेटिलिटी देखने को नहीं मिलता अनटिल एंड अनलेस, मतलब बोलते हैं ना कुछ ज़्यादा ही ड्रास्टिकली बदलाव आ जाए, इधर अपसाइड या फिर डाउन साइड। तो अभी तक आप लोगों ने देखा भी होगा डब्ल्यूपीआई में इतना ज़्यादा बाजार में कवरेज नहीं होता, सिर्फ एक न्यूज़ आके चली जाती है। बट सीपीआई की बात करें, येस फुल फ्लेजेड बात होती है, सिर्फ इंडिया में नहीं विदेश में भी हम लोग को वही चीज़ें देखने को मिल जाती है। सो फॉर्मेलिटीज़ के हिसाब से बात करूँ, 16 तारीख को आपको ये डेटा देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, देखिए नीचे उसी चीज़ की बात करें, रिटेल इन्फ्लेशन, रिटेल मतलब वही सीपीआई की बात करें तो पहले 5.88 था, इस वक्त 5.72 आ गया। एंड जो ओवरऑल आरबीआई 6.6 की बात कर रहा था वो 6.12 आया। तो इंडिया ने तो बहुत कमाल का परफॉर्मेंस यहाँ पे दिखा है, हमारा बाजार बहुत अच्छा कर रहा है, राइट। तो विदेश के बाजार के प्रेशर के चलते अगर हमारा बाजार गिर जाए तो ये तो मतलब सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी रहेगी हम लोगों के लिए कि अच्छे अच्छे स्टॉक्स को सस्ते दाम में उठाए करके, क्योंकि हमारे बाजार में वैसी कमजोरी नहीं है। सो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो कुछ ग्लोबल मैक्रो इकोनॉमिक डेटास हम लोग को इस हफ्ते यहाँ पे आते हुए देखने को मिलेंगे। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, सबसे पहला फोकस यहाँ पे चला जाएगा हमारे पड़ोसी चाइना के ऊपर, क्योंकि उनके जो जीडीपी के जो ग्रोथ रेट है उससे रिलेटेड डेटा हम लोग को देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद जो मंथली वाइज जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन रहता है, मतलब दिसंबर के हिसाब से, तो यूएस, जापान, चाइना ये सब कुछ अपने डेटा पेश करेंगे। एंड इन्फ्लेशन की बात करें तो जापान का तो आएगा, बट येस यूरो एरिया का भी इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। ये थोड़ा सा की फैक्टर यहाँ पे बन सकता है, क्योंकि ड्यूरिंग द मार्केट आपको पता है हमारे बाजार जब चलते हैं तो यूरोपियन बाजार ओपन हो जाते हैं, तो एक पॉइंट्स ऐसे हैं जिनके ऊपर आप लोगों ने फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। देन दोस्तों अगर हम लोग नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला कि इन्फ्लेशन का तो जो भी बातें थी वो सारी यहाँ पे हो चुकी है। सो अभी इंपॉर्टेंट कौन सा ट्रिगर पॉइंट है? यस, अभी एक ही इंपॉर्टेंट ट्रिगर पॉइंट है इंडिया के हिसाब से, बजट। सो बजट में यहाँ पे क्या होने वाला है, क्या अनुमान आएगा, बहुत सारी हम लोग को यहाँ पे खबरें पहले ही आते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। इसके चलते बाजार में बहुत ज़्यादा अप्स एंड डाउन्स यहाँ पे चलते हैं। जो भी कुछ होना है वो हकीकत में तो फर्स्ट फेब को ही होगा, बट उसके पहले ये जो हफ्ता रहता है ना बहुत मज़ेदार रहता है एंड यूजुअली थोड़ा सा बाजार नर्वस ही हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो ज़रूर बजट से रिलेटेड कोई भी अपडेट सामने आती है या नहीं, उसके ऊपर आप फोकस बना के रख सकते हो। देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों F I S D S activity, and F I S ने तो क्लियर कट पता चल रहा है दोस्तों, मन बना ही लिया है कि उनको सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ बेचना ही है। आप देख सकते हो हर पैमाने के ऊपर उनकी बिकवाली ही यहाँ पे चल रही है। बीच बीच में इंडियन मार्केट ने थोड़ा अच्छा किया, वहाँ पे लगा था कि एफ I S थोड़ा बहुत भी मदद करेंगे बाइंग करने के हिसाब से, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। नेट बिकवाली उनकी अभी भी यहाँ पे जारी है। सो सत्रह हज़ार 400 करोड़ के आसपास की टोटल बिकवाली हो चुकी है जनवरी मंथ में। एंड अगर हम लोग साइमल्टेनियसली बात करें, नो डाउट यहाँ पे डीआईएस के हाथ मजबूत हो चुके हैं। अच्छी बात यह है कि एमफी का डेटा भी हम लोगों ने देख लिया, इस वक्त भी 13,570 करोड़ के आसपास हम लोग को एसआईपी आती हुई देखने को मिली। तो ये एसआईपी जब तक चालू रहेगी, डीआईएस के भी हाथ मजबूत रहेंगे। तो एज सच एफआईएस जो लगातार बाजार दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं, उससे इतना कुछ खास फर्क नहीं पड़ रहा है। कोविड में आपको याद होगा, मतलब उन्होंने इतना सा माल बेचा तो कितनी ज़्यादा हड़कंप मची थी, राइट। तो अभी आप देख सकते हैं कि डीआईएस के हाथ मजबूत यहाँ पे हो चुके हैं। बहुत अच्छी बात है जब बाजार फ्लैट चल रहा है यहाँ पे म्यूचुअल फंड के थ्रू, रिटेल इन्वेस्टर के थ्रू हम लोग को अच्छा खासा इनफ्लो आते हुए देखने को मिल रहा है। सो ये बहुत ही बढ़िया बात देखने को यहाँ पे मिल रही है। ये बात बताती है कि इंडियन मार्केट सही डायरेक्शन में जा रहा है, राइट। सो बहुत मतलब बढ़िया डेटा फिलहाल तो देखने को मिल रहा है। अभी एफआईएस कब तक ये बिकवाली करते रहेंगे ये देखने वाली बात है, खास करके इसके चलते आप डॉलर इंडेक्स के ऊपर फोकस रख सकते हो। नेक्स्ट बात करेंगे क्रूड ऑयल। क्रूड ऑयल के ऊपर फोकस रहना चाहिए, जैसे कि शक्तिकांत दास जी ने भी बोला है, क्रूड ऑयल जब तक डबल डिजिट में है, हम लोग यहाँ पे जो हमारा क्वार्टर फोर, फोर का जो प्रेडिक्शन है इन्फ्लेशन का छः परसेंट के अंदर आने का, उस प्रेडिक्शन को हम लोग हकीकत में तब्दील कर सकते हैं। तो आप क्रूड के ऊपर ज़रूर फोकस यहाँ पे रख सकते हो। कमोडिटी मार्केट है, आप सब लोग को पता है, बहुत सारे ग्लोबल एनवायरनमेंट के चलते, जियोपॉलिटिक्स के चलते अनस्टेबल मार्केट वो रहता है। देन बात करेंगे डॉलर टू आईएनआर, थोड़ा सा राहत मिलता हुआ देखने को मिल रहा है इंडियन रुपीज़ को। अभी मतलब बीच में तो लगा था कि 83 को ही टच करे, अभी जाके थोड़ा सा 81 के आसपास आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो नो डाउट गोल्ड की भी अगर हम लोग बात करें तो फिलहाल 58 के ऊपर अभी हम लोग को गोल्ड जाते हुए देखने को मिला है। सिटी वाइज अगर हम लोग बात करें, अलग अलग जगह पे आप लोगों को अलग अलग रेट्स भी देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि यूएस डॉलर इंडेक्स, इसके ऊपर फोकस खास करके यहाँ पे रख लेना। डॉलर इंडेक्स की अगर हम लोग बात करें, ये, ये और नीचे यहाँ पे जाना चाहिए। ये जब बहुत नीचे जाएगा, अभी ऐसा तो नहीं बोल सकते कि डबल डिजिट में आ जाए करके, आ गया तो बहुत अच्छी बात है। अगर डबल डिजिट में आ जाते हैं तो नो डाउट फॉरेन इन्वेस्टर वापस बाइंग करना यहाँ पे स्टार्ट कर देंगे। बट फिलहाल मतलब ये डबल डिजिट में आना मतलब सपने देखने जैसी वाली बात है, बहुत ही मुश्किल से ये पॉइंट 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 करके थोड़ा सा नीचे यहाँ पे आ रहा है। सो जब तक ये डॉलर इंडेक्स स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रहेगा तब तक यहाँ पे फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की जो बिकवाली है उसमें रुकावट लगना बहुत ज़्यादा मुश्किल यहाँ पे लग रहा है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो no doubt option chain, option chain की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो 18,000 के नीचे हम लोग थोड़ा सा क्लोज होते हुए देखने को यहाँ पे मिले थे। कोशिश तो की थी बट ठीक है, यहाँ पे जैसे कि आपको पता ही है कि 18,000 का लेवल कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन चुका है, एक दिन ऊपर एक दिन नीचे, इतना यहाँ पे देखने। अभी 18,000 की बात करें तो रेसिस्टेंस देख लेना, बहुत ही सिंपल है। ये देखिए उसी लेवल पे हम लोग को स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस देखने को मिल रहा है। उसके बाद तो ऐसा कोई भी इतना बड़ा रेसिस्टेंस लेवल देखने को नहीं मिल रहा है। सो 18,000 का लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। एंड सपोर्ट की अगर हम लोग बात करें, ये 50-50 के लेवल रहते ना, इसको सीधा कट करने का, इधर इतना कुछ बड़े सब मतलब लेवल्स बनते नहीं है। ये जो होल नंबर्स रहते ना, हाँ सत्रह, नौ सौ, आठ सौ, सात सौ, छः सौ, पाँच सौ, हाँ ऐसा वहाँ पे अगर आप चेक करोगे ना तो वहाँ पे आपको अच्छे लेवल्स देखने को मिलेंगे। ये देखिए 152, 116, 76, यहाँ पे हम लोग को ओ आई ओ आई बिल्टअप देखने को मिल रहा है। सो हर एक लेवल की अगर हम लोग बात करें, बहुत ही सीमित दायरे में बाजार यहाँ पे काम कर रहा है, राइट। ऐसा नहीं कि दूर दूर के लेवल्स देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड बाजार की अगर हम लोग ओवरऑल परफॉर्मेंस को भी देखें, पिछले कई हफ्तों से, तो वो एक ही दायरे में देखने को मिल रहा है। मतलब अगर 200 पॉइंट ऊपर जाता है तो नेक्स्ट टाइम 150 पॉइंट नीचे, फिर वापस प्लस थोड़ा सा 50 20 ऐसा ऊपर नीचे यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इस हफ्ते में भी, तो यहाँ पे सेम पैटर्न हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है, अनटिल एंड अनलेस विदेश से कोई खबर यहाँ पे सामने आ जाए, राइट, वही एक सबसे बड़ा ट्रिगर पॉइंट हो सकता है। वरना जो नेक्स्ट ट्रिगर पॉइंट है आप सभी लोगों को पता है, बजट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें जो देखने को मिलेगी, वही एक बाजार को एक अलग दिशा यहाँ पे दे सकता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।